आज अचानक से हमारे घर में मेरे मामा और मेरी मामी और उनके बच्चे आ गए थे। रात को बज रही थी दस तो मैंने कुछ चना भिगो कर रखा था तो उतने चना में नहीं बन पाती सब्ज़ी। तो मैंने फ्रिज में खोल कर देखा तो उसमें हरी मटर, टमाटर और कुछ सब्ज़ियाँ रखी हुई थी। तो उसमें से मैंने कुछ सब्ज़ियाँ निकाला और झटपट से बनाया बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी। तो यहाँ पर मैंने चना ले लिया, हरा मटर ले लिया, तीन टमाटर ले लिया, दो प्याज ले लिया और चार आलू और तीन हरी मिर्च ले लिया। चना को मैंने पहले से भिगो कर रखा था। तो आधे कटोरी चना थी भिगोया हुआ तो इतने चने में बाकी लोग के लिए सब्ज़ी नहीं बन पाती। तो मैंने बाकी सब्ज़ियाँ भी इसमें ले लिया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनाया। तो इसके लिए मैंने एक प्रेशर लिया, प्रेशर कुकर रखा और गरम कर लिया। उसमें मैंने डाला तीन से चार छोटी चम्मच तेल। जो भी तेल आप खाते हैं वो तेल ले सकते हैं। तेल जैसे ही गर्म हो गया उसमें मैंने डाला थोड़ा सा डाल दिया मेथी दाना। मेथी दाना को हल्का सा लाल कर लिया। सब्ज़ी में बहुत काफ़ी अच्छा टेस्ट आती है मेथी दाना से। आप मेथी की जगह जीरा भी ले सकते हैं। जैसे ही लाल हो जाए मेथी, थोड़ा सा हींग डाल देना है। पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होती है और सब्ज़ी का भी स्वाद बढ़ जाती है। जैसे हींग हल्का सा कलर चेंज हो जाए, उसके बाद में इसमें डाल देना है प्याज। तो यहाँ पर मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काट कर डाला है। तो पतले पतले इसको काटना है, लेकिन लंबे लंबे टुकड़ों में काटना है। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ की दो प्याज मैंने काट कर लिया है। प्याज को भून लेंगे। जब तक इसका कलर न चेंज हो जाए, प्याज को चलाते हुए भूनेंगे गैस का फ्लेम हाई करके। हाई फ्लेम पे मैंने एक मिनट तक भून लिया है। अब गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देंगे और मीडियम लो फ्लेम पे इसको भूनेंगे। जब तक ये प्याज भुनेगी तब तक इसके लिए हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्च कूट कर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एक, मैंने एक ओखली लिया है, उसमें मैंने डाला है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, वो भी छील कर डाला है और आधे इंच अदरक मैंने डाला है और तीन हरी मिर्च डाला है। इस इस तरह से आप सब्ज़ी बनाएँगे तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। हरी मिर्च आप इन सब्ज़ी में ज़रूर से डालिएगा इस तरह से। आप चाहे तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हरा मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसको बारीक नहीं कूटेंगे, हल्का इसको दरदरा कूट कर तैयार करेंगे। आप चाहे तो इसको ग्राइंडिंग जार में भी इसको दरदरा पीस सकते हैं, बहुत बारीक इसको नहीं पीसना है। तो दरदरा मैंने इसे कूट लिया है, देख सकते हैं बारीक नहीं है, दरदरा मैंने कूट कर तैयार किया है। इस तरह से कूट लीजिएगा। तो मैं आप लोग को चम्मच से भी दिखा दे रही हूँ, देख सकते हैं कि ये दरदरा है। अब चलिए, अब चलते हैं गैस की तरफ़।
तो यहाँ पर प्याज को मैंने इसको चलाते हुए भूना है आधी मिनट तक। अब प्याज हल्का सा देख सकते हैं कि कलर जो है चेंज हो गई है। अब इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो हम कूट कर रखे हैं। डालने के बाद में अब इसको चलाते हुए आधी मिनट तक इसको भून लेंगे प्याज के साथ में, ताकि इसका जो टेस्ट है ना पूरी तरह से तेल में आ जाए और हल्का सा जब भुना जाएगी तो बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। तो आधी मिनट तक मैंने इसे चलाते हुए भून लिया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। और गैस का फ्लेम मीडियम लो ही रखेंगे। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। और बीच बीच में इस मसाला को चलाते रहिएगा। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार छोटी चम्मच दही लिया है। तो आप मीठी दही लीजिएगा, खट्टी दही नहीं इस्तेमाल करना है। आधी छोटी चम्मच मैंने डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैंने डाला हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैंने डाला है धनिया का पाउडर और साथ में मैंने डाला है इसमें काली मिर्च का पाउडर आधी टीस्पून। इसी के साथ में डाल देंगे कुटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर तीखा के लिए और साथ में डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर सिर्फ़ कलर के लिए कि ताकि सब्ज़ी में अच्छा कलर आए। आप अगर नहीं डालना चाहते हैं तो हटा भी सकते हैं। अब इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर। तो भुना हुआ जीरा का पाउडर मैंने आधी छोटी चम्मच डाला है। इन सब चीज़ों को अच्छा से मिला लेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं क्योंकि मैंने इसमें हरा मिर्च भी डाला है, इसलिए थोड़ा सा मैंने डाला है लाल मिर्च का पाउडर। तो तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने थोड़ा तीखा सब्ज़ी बना, बनाया है। अब इसको चलाते हुए मैंने भूना है एक मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम लो करके। बीच बीच में इसको मैंने चलाया है और अच्छा से ये भुना भी गई है, खुशबू भी बहुत अच्छा से आ रही है। अब इसमें डाल देंगे मसाला। मसाला डालते समय गैस का फ्लेम मीडियम लो रखना है। इस तरह से मसाला आप बनाकर डालेंगे तो ये जो ग्रेवी बनती है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। थोड़ा सा पानी डाला है मैंने कटोरी में क्योंकि मसाला लगी हुई थी, उसको भी मैंने खंगार कर डाल दिया है। एक मिनट तक गैस का फ्लेम हाई करके मसाला को भून लेंगे। इस तरह से मसाला फ्रेंड बनाने, बनाकर आप डालेंगे तो दही बिल्कुल भी नहीं फटती है और सब्ज़ी का कलर भी बहुत अच्छा आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आती है। अब इसमें डाल देना है टमाटर। तो यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिया था, ऊपर का जो वाइट वाला पार्ट था मैंने निकाल दिया है और दो दो भाग में मैंने कट करके डाला है। बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने काट कर डाला है। आप चाहे तो छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट कर डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से डालने से सब्ज़ी बहुत ही अच्छा बनती है। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। नमक डालकर अभी मसाला को अच्छा से दो मिनट तक मैं गैस का फ्लेम मीडियम लो करके भूनेंगे। जैसे जैसे आप भूनते जाएँगे, टमाटर थोड़ा सॉफ्ट होते जाएगी और मसाला अच्छा से भुना जाएगी और धीरे धीरे ये इसका कलर भी चेंज होती जाएगी। तो आप देख सकते हैं नीचे हल्का हल्का लग रही है और मसाला बहुत अच्छा से ये भुन गई है। जैसे ही मसाला भुन जाए, अब इसमें डाल देना है हरा मटर।
तो यहाँ पर मैंने हरा मटर लिया है आधी कटोरी। तो अभी ठंडियों का मौसम में ताज़ा हरा मटर बहुत अच्छे अच्छे क्वालिटी में आ रही है। तो मैंने आधा कटोरी हरा मटर डाला है। तो आधी कटोरी मैंने डाला है इसमें चना। तो यह काबुली चना है, आपके पास जो भी चना है ले सकते हैं। साथ में मैंने चार आलू डाला है। आलू को मैंने छील कर धोकर अच्छे से साफ़ करके डाला है और खड़ा ही आलू को डालना है। तो यहाँ पर आलू उबला हुआ नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा कि कच्चा आलू का इस्तेमाल करना है। इन सब सब्जियों को डालने के बाद में आधी मिनट तक इसको चला लेंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे ताकि सब्जियाँ नीचे लगे ना और इसको अच्छा से भून लेंगे। जैसे जैसे आप भूनते जाएँगे इसकी सब्जियों का जो खुशबू है पूरे घर में गूंज जाएगी और बहुत अच्छा इसमें खुशबू आती है सब्जियों में और बहुत झटपट से ये सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो आधी मिनट तक मैंने भून लिया है मतलब चलाते हुए। अब इसमें डाल देना है पानी। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाला है। अगर कप से नापे तो आधा कप के लगभग में ये पानी है। पानी को डालने के बाद में इसको मिक्स करेंगे और आधा गिलास पानी मैंने और डाला है। तो आप ग्रेवी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने डेढ़ गिलास के लगभग में पानी डाला है और देख सकते हैं ग्रेवी थोड़ा मैंने पतला रखा है। जब ये पकेगी तो पूरी तरह से गाढ़ी हो जाएगी। अब इस प्रेशर कुकर का जो लीड है इसको लगा देंगे और बंद कर देंगे। चार से पाँच सीटी आने तक इसको अच्छा से पका लेंगे। अगर आपका जो प्रेशर कुकर है जल्दी जल्दी सीटी दे रही है तो आप छः से सात सीटी लगाइएगा। अगर लेट में सीटी दे रही है तो तीन सीटी लगाइएगा और थोड़ा जो नॉर्मल में मतलब सीटी देती है थोड़ा रुक रुक के तो आप पाँच से छः सीटी आप लगा सकते हैं। तो मैंने पाँच से छः सीटी इसको लगा लिया है। आप इसका जो प्रेशर है निकलने तक इसका वेट करेंगे। जब इसका प्रेशर निकल जाएगा उसके बाद में सब्ज़ी को हम चेक करेंगे। तो गैस का फ्लेम हाई करके इसको पकाना है। तो यहाँ पर प्रेशर इसका निकल गया है। अब इससे हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कितना जूसी जूसी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। अभी जब इसका आलू हम इसको काट के इसमें डालेंगे ना तो इसका जो ग्रेवी है बहुत ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है फ्रेंड और झटपट से बन जाती है और इसका जो टेस्ट है पूछिए मत, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनती है। जैसे हम ढाबा होटल में जाकर सब्ज़ी खाते हैं, बिल्कुल वही टेस्ट आती है। कम मसालों में झटपट से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस सब्ज़ी को अब हम निकाल लेंगे दूसरे प्लेट में। तो सबसे पहले हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा धनिया की पत्ती ताकि इसका टेस्ट और ज़्यादा चार गुना बढ़ जाए। एकदम जूसी जूसी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है, देख सकते हैं। थोड़ा सा ठंडी होने के बाद मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ कि थोड़ा सा ये गाढ़ी गाढ़ी हो गई है, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ी हो जाती है।
तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी हमारी आप लोग को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक वो वीडियो तुरंत का तुरंत पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। तो मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। तो इस सब्ज़ी को आप रोटी, चावल, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फिर कल मिलेंगे आप लोग के साथ में एक दूसरी नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए।